नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका WIFI GS EXAM में। इस डिस्कशन में हम अगस्त 2021 के टॉप 50 करंट अफेयर के क्वेश्चनों को कवर करेंगे जो एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट हैं। तो चलो अब इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? अगस्त 2021 में निकोल पाशियान को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है अर्मेनिया। अगस्त 2021 में निकोल पाशियान को अर्मेनिया के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है। ये तस्वीर में आप देख रहे हैं, यही है वहां के प्रधानमंत्री निकोल पाशियान, जिनको अभी हाल ही में अर्मेनिया के पीएम के रूप में नियुक्त किया गया है। अर्मेनिया की लोकेशन अभी हम आगे कवर करेंगे, पहले बात कर लेते हैं दूसरे ऑप्शन की। पीरू की बात करते हैं। पीरू की कैपिटल क्या है? पीरू की कैपिटल है लीमा। देखो कैपिटल इंपोर्टेंट है, एग्जाम में सीधी सीधी पूछी जाती हैं। ईरान की बात करें, इसकी कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है तेहरान। लेबनान की बात करें तो इसकी कैपिटल क्या है? बेरूत। बेरूत लेबनान की कैपिटल है। कतर की बात करें तो कतर की कैपिटल क्या है? दोहा। दोहा कतर की कैपिटल है। अब बात करते हैं किसकी? अर्मेनिया की। अर्मेनिया की लोकेशन देखिए आप, देखो ये है अर्मेनिया की लोकेशन, ये देख रहे हैं पिक्चर में आप, यही है अर्मेनिया। यहाँ पर ये इसकी कैपिटल है येरेवन। ये इधर देखिए, येरेवन इसकी कैपिटल भी है और लार्जेस्ट सिटी भी है। अर्मेनिया द्रम ये करेंसी है और आर्मेन सर्क्सियन ये प्रेसिडेंट है। ये नाम थोड़ा डिफिकल्ट है लेकिन आप फिर भी याद रखेगा, ठीक है। अर्मेनिया की लोकेशन आप एक पॉइंट और याद रखेगा, ना तो इसकी बाउंड्री ब्लैक सी के साथ टच होती है और ना ही इसकी बाउंड्री कैस्पियन सी के साथ टच होती है। एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन भी स्टेटमेंट वाइज पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने ग्लोबल टोबैको एपिडेमिक 2021 नामक रिपोर्ट जारी की है? तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा WHO. इस रिपोर्ट को जो जारी किया गया है ये WHO के द्वारा किया गया है। अब इंपॉर्टेंट क्या है? WHO. WHO के बारे में हम तीन चार पॉइंट जान लेते हैं। WHO का पूरा नाम क्या है? World health organisation. ये यूएन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है और इंटरनेशनल पब्लिक हेल्थ के लिए रेस्पॉन्सिबल भी है। WHO की अगर हम फॉर्मेशन की बात करें, मतलब इसकी स्थापना कब हुई थी, तो स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 में। 7 अप्रैल को ही इसीलिए वर्ल्ड हेल्थ डे ये भी सेलिब्रेट किया जाता है। WHO के अगर हम हेडक्वार्टर की बात करें, यानी वर्तमान में इसका जो मुख्यालय है ये कहां पर है, तो ये स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है। कहां पर? जेनेवा में। WHO के प्रेसिडेंट कौन है? तो इसके जो प्रेसिडेंट या फिर आप ये कह सकते हैं डायरेक्टर जनरल, डायरेक्टर जनरल कौन है? तो ये है टेड्रोस एधनोम, टेड्रोस एधनोम। और एक पॉइंट और याद रखेगा आप, वर्ल्ड नो, वर्ल्ड नो तमाकू डे ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये हर साल 31 मई को ये सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये थी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जो इस क्वेश्चन से हमने जानी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
मादक पदार्थ नियंत्रण ब्यूरो एनसीबी का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? यानी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का जो हेड है ये किसको अपॉइंट किया गया है, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो आंसर क्या होगा? S N Pradhan. Third question का ए आंसर सही है, एस एन प्रधान। बात करें दूसरे ऑप्शन की, जैसे मुकुल गोयल। मुकुल गोयल को यूपी में नया डीजीपी अपॉइंट किया गया। नुकलू फोम ये नागालैंड से हैं, जिनको विटली अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया। राकेश अस्थाना, राकेश अस्थाना ये दिल्ली पुलिस के नए कमिश्नर बने थे। और आर के सबरवाल, इनका नाम न्यूज में था। आर के सबरवाल, इनको मंगोलिया का जो हाईएस्ट अवार्ड है the order of polar star, इससे सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 30 जुलाई 2021 को किस राज्य के पहले ऑर्किड संरक्षण केंद्र का उद्घाटन किया गया? देखो ये एक प्रकार का फ्लावर है, ये पिक्चर में जो आप देख रहे हैं ये इसी प्रकार का होता है, तो ये उत्तराखंड का है। 30 जुलाई 2021 को उत्तराखंड के पहले ऑर्किड संरक्षण केंद्र का उद्घाटन किया गया। तो फोर्थ क्वेश्चन का ए आंसर सही है, उत्तराखंड। बात करें दूसरे ऑप्शन की, जैसे हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में मोंक फ्रूट की खेती पहली बार स्टार्ट हुई, जिसके बीज चाइना से लाए गए हैं। उड़ीसा की बात करें तो देखो उड़ीसा भारत का एकमात्र ऐसा राज्य है जहां पे मगरमच्छ की तीनों प्रजातियां पाई जाती हैं। पश्चिम बंगाल की बात करें, पश्चिम बंगाल की सरकार ने स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना इसको लॉन्च किया। और राजस्थान की बात करें तो राजस्थान की सरकार टाइगर कॉरिडोर ये डेवलप करेगी। तो फोर्थ क्वेश्चन का ए आंसर सही है, उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने घर घर औषधि योजना शुरू की है? देखो घर घर औषधि योजना ये भी किसने स्टार्ट की है? तो ये भी स्टार्ट किया किसने? राजस्थान की सरकार ने। फिर से बोलता हूँ, किसने स्टार्ट की है? राजस्थान की सरकार ने। तो फिफ्थ क्वेश्चन का ई आंसर सही है, राजस्थान। इसका उद्देश्य क्या है? राजस्थान के अंदर फॉरेस्ट की जो प्रोटेक्शन है इसको एंकरेज करना, इसको बढ़ावा देना। उत्तर प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश की सरकार ने अर्जुन सहायक सिंचाई परियोजना इसको लॉन्च किया। हिमाचल प्रदेश की सरकार ने पर्वत धारा योजना इसको लॉन्च किया। उड़ीसा की बात करें, उड़ीसा की सरकार ने आशीर्वाद योजना इसको लॉन्च किया। केरल की बात करें तो केरल की सरकार ने स्मार्ट किचन योजना इसको लॉन्च किया। देखो ये सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए मैं एक एक पॉइंट को समझा रहा हूं क्योंकि एग्जाम में यहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये कुछ देखो राजस्थान की कुछ इंपॉर्टेंट योजनाएं हैं, कुछ इनिशिएटिव हैं जो राजस्थान की सरकार के द्वारा लिए गए थे। ये बॉक्स में जो आप देख रहे हैं, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके नोट्स बना लीजिए क्योंकि ये एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। 2021 के प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार के प्राप्तकर्ता के रूप में किसे नामित किया गया है, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो सिक्स्थ क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है साइरस पूनावाला। साइरस पूनावाला ये है कौन? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ये इसके फाउंडर हैं और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ये इसका मुख्यालय महाराष्ट्र के पुणे में है, जिसकी स्थापना 1966 में की गई थी। ये जो इंस्टीट्यूट है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, इसका हेडक्वार्टर भी पूछा जा सकता है, तो ये महाराष्ट्र के पुणे में है। अगस्त 2021 में हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीती है?
तो ये फ्रांस के हैं एस्टेबेन ओकोन, इन्होंने ही हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स 2021 को जीता है। ठीक है, अब ये लिस्ट देखिए आप, ये वो हैं जो भी 2021 में ग्रैंड प्रिक्स हुई थी, किसको किसने जीता है उनके सामने लिखा हुआ है, तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इब्राहिम राइसी अगस्त 2021 में किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? तो इब्राहिम राइसी अगस्त 2021 में ये ईरान के राष्ट्रपति बने हैं। तो एट्थ क्वेश्चन का ए आंसर सही है, ईरान। बात करें दूसरे ऑप्शन की, यमन। यमन की कैपिटल क्या है? यमन की कैपिटल है सना। ओमान की बात करें, ओमान की कैपिटल क्या है? मस्कट। मस्कट ओमान की कैपिटल है। सऊदी अरेबिया, इसकी कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है रियाद। और टर्की, इसकी कैपिटल अभी एग्जाम में पूछी भी जा चुकी है, तो इसकी कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है अंकारा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये ईरान की लोकेशन है और ये इसके बारे में कुछ बेसिक डिटेल है। किस देश के सेना प्रमुख जनरल मेन ओंग लाइंग ने अपने को वहां का प्रधानमंत्री घोषित किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है म्यांमार। बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। म्यांमार की अगर हम कैपिटल की बात करें तो नेपतीवा। देखो यहाँ पे लिख देता हूँ, लेकिन नाम थोड़ा डिफिकल्ट है, मतलब इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है ना ये थोड़ी अलग है। N A Y P Y I और टी ए डब्ल्यू, इसे आप कह सकते हैं नेपतीवा। ये क्या है? ये कैपिटल है म्यांमार की। नॉर्थ कोरिया की बात करें तो नॉर्थ कोरिया की कैपिटल क्या है? प्योंगयांग। प्योंगयांग ये नॉर्थ कोरिया की कैपिटल है। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका। थाईलैंड की बात करें, थाईलैंड की कैपिटल क्या है? बैंकॉक। और नेपाल की कैपिटल क्या है? नेपाल की कैपिटल है काठमांडू। तो नाइन्थ क्वेश्चन का बी आंसर सही है, म्यांमार। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने वात्सल्य योजना शुरू की है? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर है उत्तराखंड। उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री है इन्होंने वात्सल्य योजना को स्टार्ट किया है। इसमें क्या होगा? कोविड नाइन्टीन से प्रभावित जो अनाथ बच्चे हैं उनके लिए इस योजना को स्टार्ट किया गया है। तो ये पॉइंट आप याद रखेगा उत्तराखंड। और देखो उत्तराखंड भारत का ऐसा राज्य है, मतलब पहला राज्य बन, बन गया है जिसने अर्थक्वेक अलर्ट ऐप इसको लॉन्च किया है। इसको हमने आगे क्वेश्चन में भी रखा हुआ है, उसको आगे भी सॉल्व करेंगे। Next question, crime and criminal tracking network system ranking में शीर्ष पर कौन है? अभी हाल ही में क्या हुआ? NCRB, national crime record bureau, इसके द्वारा एक रैंकिंग जारी की गई जिसमें हरियाणा पुलिस जो है ये पहले स्थान पे है। दूसरे नंबर पे कौन सी पुलिस है? दूसरे नंबर पे है गुजरात पुलिस और तीसरे नंबर पे है हिमाचल प्रदेश पुलिस। तो इस क्वेश्चन का ए आंसर सही है हरियाणा पुलिस। तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा। केरल की पुलिस ने पिंक प्रोटेक्शन स्कीम इसको लॉन्च किया था। तो इलेवेंथ क्वेश्चन का ए आंसर सही है हरियाणा पुलिस। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के कृषि मंत्री ने अगस्त 2021 में बांग्लादेश को 50 मीट्रिक टन मक्के की पहली खेप को हरी झंडी दिखाई है? तो बताइए बारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? आसाम इस क्वेश्चन का सही आंसर है। आसाम के जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं अतुल बोरा, इन्होंने इसको हरी झंडी दिखाई है। देखो असम की बात करें तो असम की सरकार ने स्मार्ट थाने बनाने के लिए मोइत्री योजना इसको लॉन्च किया था। ये स्कीम आप याद रखेगा। हरियाणा की सरकार ने हर हित स्टोर योजना इसको लॉन्च किया। केरल की बात करें तो केरल की सरकार ने स्नेक पीडिया ऐप इसको लॉन्च किया था। आंध्र प्रदेश की सरकार ने सोल्ट प्रोग्राम इसको लॉन्च किया था क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को डेवलप करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राज्य है भूकंप अलर्ट ऐप लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया है? देखो क्वेश्चन में भी पूछ लिया गया है, तो आंसर क्या होगा? अभी तो हमने कवर किया उत्तराखंड। थर्टींथ क्वेश्चन का ए आंसर सही है, उत्तराखंड। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस देश में रहने वाले सभी डॉक्टर्स को गोल्डन वीजा प्रदान किया जाएगा? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है, तो बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? फोर्टीन्थ क्वेश्चन का यूएई, ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। इसकी आप कैपिटल जान लीजिए, इसकी कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है, देखो करेंसी तो है यूएई दिरहम, ये तो इसकी करेंसी है। कैपिटल की बात करें, कैपिटल क्या है? Abu Dhabi. Abu Dhabi UAE की कैपिटल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगस्त 2021 में कौन एक, 105 साल पुराने zoological survey of India ZSI के निदेशक के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला बनी है? तो आंसर क्या होगा? धृति बनर्जी। सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है धृति बनर्जी। ZSI इसकी बात करें तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय कोलकाता में है। ये पॉइंट आप याद रखिएगा कि कलकत्ता में ZSI का मुख्यालय है, ठीक है, इतनी बात आप जान लीजिए। दूसरा, सुमित्रा मित्रा, ये कौन है? ये इंडियन अमेरिकन केमिस्ट हैं जिन्होंने यूरोपियन इन्वेंटर अवार्ड 2021 का खिताब जीता है। मार्था कूम, ये कौन है? ये केन्या में पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी है। बाला देवी, बाला देवी कौन है? A I double F, A I double F की women's player, women's football of the year two thousand twenty twenty one के लिए इनका नाम नामित किया गया है। फिर से बोलता हूँ, ए I double F की women's footballer of the year 2020-21 के लिए इनको चुना गया है। कृति ग्रंथ, कृति ग्रंथ का नाम भी न्यूज में था, क्यों? इन्होंने वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड इसका खिताब अपने नाम किया था। तो फिफ्टींथ क्वेश्चन का सी आंसर सही है, धृति बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुथिरन सुरंग चर्चा में है, यह सुरंग किस राज्य में स्थित है? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो देखो ये जो टनल है ना, इसकी लंबाई कितनी है? अराउंड 1.6 किलोमीटर, और ये कहाँ पे है? ये केरल में है। ये न्यूज में थी, तो ये पॉइंट आप याद रखेगा, ये केरल में है, एग्जाम में पूछी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुइडो बेलिडो किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया। तो सेवनटीन्थ क्वेश्चन का पीरू सही आंसर है, याद रखेगा ये पीरू के नए प्रधानमंत्री बने हैं, नाम क्या है? गुइडो बेलिडो। केन्या की बात करें, केन्या की कैपिटल आप याद रखेगा, केन्या की कैपिटल क्या है? नायरोबी। यहाँ पर UNEP, United Nation Environment Programme इसका मुख्यालय भी है। तो ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है पेरू। नेक्स्ट क्वेश्चन, नारियल विकास बोर्ड संशोधन विधेयक 2021 किस वर्ष के नारियल विकास बोर्ड अधिनियम में संशोधन करेगा? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो बताइए एटीन्थ क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है 1979। ये कोकोनट डेवलपमेंट, ये जो एक्ट है ना 1979, इसको अमेंड करेगा। ठीक है, एटीन्थ क्वेश्चन का सी आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नारियल, एक सेकेंड, रा, रा, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी के आंकड़ों के अनुसार 2019 में किस राज्य ने बेरोजगारी के कारण सबसे अधिक आत्महत्या पाँच सौ तिरपन दर्ज की है? तो देखो सीधा सीधा आंसर है इसका कर्नाटका। ई इस क्वेश्चन का सही आंसर है। पहले नंबर पे तो कर्नाटका है, दूसरे नंबर पे कौन है? दूसरे नंबर पे है महाराष्ट्र, और तीसरे नंबर पे कौन है? तीसरे नंबर पे है तमिलनाडु। तो ये तीनों पॉइंट आप याद रखेगा, शुरू की जो टॉप थ्री स्टेट हैं ये एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमा सड़क संगठन बीआरओ ने पूर्वी लद्दाख में किस दर्रे पर दुनिया की सबसे ऊंची मोटर वाहन चलने योग्य सड़क का निर्माण किया है? तो बीसवें क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है उमलिंगला पास। ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है उमलिंगला पास। तो ये कहाँ पर है? ये लद्दाख में है। जोजिला पास ये कहाँ पर है? ये भी लद्दाख में है। नाथुला पास ये कहाँ पर है? ये सिक्किम में है। बोमडीला पास ये अरुणाचल प्रदेश में है, और रोहतांग पास ये हिमाचल प्रदेश में है। तो ये सभी पास आप याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। किसे कनाडा में ब्रिटिश कोलंबिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो आंसर क्या होगा? अजय दिल अजय दिलवारी। अजय दिलवारी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। इनको कनाडा में ब्रिटिश कोलंबिया प्राइज इससे सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दलित बंधु योजना का संबंध किस राज्य से है? तो बताइए, दलित बंधु योजना इसका जो संबंध है ये तेलंगाना राज्य से है। ये पॉइंट आप याद रखिएगा। देखो महाराष्ट्र की सरकार ने जेल पर्यटन इसको स्टार्ट किया था, ये पॉइंट भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने पानी माह शुरू किया है यानी वाटर मंथ? तो ये लद्दाख ने स्टार्ट किया है। एक महीने का ये कैंपेन है, ये क्लीन वाटर की इंपॉर्टेंस बताएगा। तो ये एक महीने का कार्यक्रम है जो भी हाल ही में लद्दाख के अंदर स्टार्ट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के हस्तशिल्प और हथकरघा निगम ने फ्लिपकार्ट के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? हिमाचल प्रदेश। ये हिमाचल प्रदेश का जो हैंडीक्राफ्ट एंड हैंडलूम कॉर्पोरेशन है इसने फ्लिपकार्ट के साथ एग्रीमेंट साइन किया है, जिससे कि जो वहाँ के लोकल जो प्रोडक्ट हैं, लोकल आर्टिसंस हैं, उनकी जो बनाई गई चीज़ है उसको दूर दराज तक पहुंचाया जा सके फ्लिपकार्ट के माध्यम से। तो बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सर्वोच्च खेल पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया गया है? तो आंसर क्या होगा? मेजर ध्यानचंद। पच्चीसवें क्वेश्चन का डी आंसर सही है, मेजर ध्यानचंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने महिलाओं से संबंधित शिकायतों के सभी मामलों की निगरानी हेतु त्रिस्तरीय महिला शिकायत निवारण समिति का गठन किया है? देखो अगर आप इस बॉक्स में देखें, ये जो आ, ये जो सात पॉइंट लिखे गए हैं इस बॉक्स में, तो आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। क्या आंसर है? राजस्थान। और ये सभी राजस्थान की बेसिक जो इनिशिएटिव हैं वो अभी लिए गए हैं, जिसको हमने अभी इसी डिस्कशन में पहले कवर किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक खेलों में पुरुषों की भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता। नीरज चोपड़ा किस राज्य से हैं? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये हरियाणा से हैं। नीरज चोपड़ा हरियाणा का जो पानीपत जिला है वहां से ये बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने मक्कलाई थेडी मार्थुवाम योजना शुरू की है? देखो ये जो योजना है ना, इसमें होगा क्या, सिंपल भाषा में समझते हैं। जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज हैं वो लोगों को घर पे ही पहुंचाई जाएंगी। तो ये स्कीम किस राज्य की है, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो ये स्कीम तमिलनाडु राज्य की है। अट्ठाईसवें क्वेश्चन का ई आंसर सही है, तमिलनाडु। किस देश के साथ भारत का व्यापार घाटा 2018 में 18-19 में तिरपन पॉइंट सत्तावन बिलियन अमेरिकी डॉलर से घटकर 2020-21 में चवालीस पॉइंट जीरो दो बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है? तो ये किस देश से हुआ है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है चीन। चाइना इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने भारतीय महिला हॉकी टीम के खिलाड़ी वंदना कटारिया को राज्य के महिला अधिकारिता और बाल विकास विभाग का ब्रांड एम्बेसडर नामित किया है? तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा उत्तराखंड। तीसवें क्वेश्चन का ए आंसर सही है, उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय नौसेना ने किस देश के साथ द्विपक्षीय अभ्यास जायद तलवार 2021 आयोजित किया है? तो, तो, बत, तो बताइए इकतीसवें क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, और इसकी कैपिटल क्या है? अबू धाबी, और दिरहम इसकी करेंसी है, जिसको हमने इसी डिस्कशन में कवर किया है। राम सुभाग सिंह को किस राज्य का मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? तो बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश का नया चीफ सेक्रेटरी राम सुभाग सिंह को अपॉइंट किया गया है। 8 अगस्त 2021 को रविंद्रनाथ टैगोर की कौन सी पुण्यतिथि मनाई गई? तो ये अस्सीवीं डेथ एनिवर्सरी ये 8 अगस्त 2021 को सेलिब्रेट की गई। किसकी? रविंद्रनाथ टैगोर की। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोक्यो ओलंपिक 2020 की पदक तालिका में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? मतलब इसमें टॉप में कौन रहा है? तो इसमें टॉप में रहा है अमेरिका। ये पॉइंट आप याद रखिएगा। पहले पे अमेरिका है और दूसरे नंबर पे कौन सा है? दूसरे पे है चाइना। तीसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे है जापान। भारत इसमें अड़तालीसवें नंबर पे है, जो अभी हम आगे कवर करेंगे। किस राज्य सरकार ने राज्य के आदिवासी क्षेत्रों में 5 नए मेडिकल कॉलेज खोलने की मंजूरी दे दी है? तो बताइए आंसर क्या होगा? गुजरात। ई इस क्वेश्चन का सही आंसर है गुजरात। भारत का पहला डायनासोर पार्क ये गुजरात में बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत किस स्थान पर रहा है? आ गया ना क्वेश्चन देखो, तो आंसर क्या होगा? अड़तालीसवें स्थान पे। भारत ने देखो टोटल 7 मेडल जीते हैं, 7 में से एक गोल्ड है, दो सिल्वर हैं और चार ब्रॉन्ज हैं। तो इस प्रकार से आप ये मेडल भी याद रखेगा, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगस्त 2021 में पश्चिम बंगाल के किस शहर में पहली सीएनजी बस चलाई गई? आंसर क्या होगा बताइए। आंसर होगा इसका कलकत्ता। सैंतीसवें क्वेश्चन का ए आंसर सही है, कलकत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद मोखबर को किस देश के पहले उपराष्ट्रपति के रूप में नामित नामित किया गया है? तो बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। अड़तीसवें क्वेश्चन का क्या आंसर है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ईरान। ईरान इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व आदिवासी दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो ये बताइए कब मनाया जाता है? वर्ल्ड ट्राइबल डे ये 9 अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है। बात करें दूसरे ऑप्शन की, 11 जुलाई, 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे ये सेलिब्रेट किया जाता है। 1 अगस्त को मुस्लिम वुमेन राइट्स डे ये मनाया जाता है। 7 अगस्त को नेशनल हैंडलूम डे ये सेलिब्रेट किया जाता है और 12 अगस्त को वर्ल्ड एलिफेंट डे ये मनाया जाता है। तो 9 अगस्त इस क्वेश्चन का सही आंसर है। 9 अगस्त को वर्ल्ड ट्राइबल डे ये सेलिब्रेट किया जाता है। भारत की पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल आधारित ट्रेन कहाँ चलेगी? तो बताइए ये कहाँ पर चलेगी? तो ये चलेगी हरियाणा में। चालीसवें क्वेश्चन का ई आंसर सही है, हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में हरेली त्योहार मनाया गया? तो ये छत्तीसगढ़ में मनाया गया। एक होता है हरेला फेस्टिवल। हरेला फेस्टिवल ये कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये उत्तराखंड में सेलिब्रेट किया जाता है। और यह है हरेली त्योहार जो छत्तीसगढ़ में मनाया गया। छत्तीसगढ़ की एक स्कीम भी है, उसका नाम भी आप याद रखेगा। क्या स्कीम है इस नाम, इस नाम का मतलब इस स्कीम का नाम क्या है? महतारी दुलार योजना। तो ये आप याद रखेगा, महतारी दुलार योजना ये छत्तीसगढ़ की स्कीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो किस देश का उपग्रह I N S two B उपग्रह लॉन्च करेगा? तो बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर है भूटान। भूटान इस क्वेश्चन का सही आंसर। इसरो की बात करें, इसरो का पूरा नाम क्या है? Indian space research organisation. ISRO की अगर हम फॉर्मेशन की बात करें तो 1969 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी। इसका हेडक्वार्टर भी एग्जाम में पूछा जाता है, तो बैंगलोर में इसका हेडक्वार्टर है, कर्नाटक के बैंगलोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और किस देश के बीच अल मोहम्मद अल हिंद 2021 नामक नौसेना अभ्यास आयोजित किया गया? तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा सऊदी अरेबिया। तैतालीसवें क्वेश्चन का डी आंसर सही है, सऊदी अरेबिया, जिसकी कैपिटल क्या है? रियाद। वैश्विक युवा विकास सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान है? तो बताइए इस इंडेक्स में भारत किस स्थान पे है? एक सेकेंड, बताइए इस इंडेक्स में किस स्थान पे है? तो देखो इस इंडेक्स में भारत 122वें स्थान पे है। डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब इसमें टॉप किसने किया है, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो बताइए टॉप किसने किया है? टॉप क्या है इसमें किसने? सिंगापुर ने। पहले स्थान पे सिंगापुर है, दूसरे पे कौन सा है? स्लोवेनिया, और तीसरे पे कौन सा है? नॉर्वे। ये इंडेक्स जारी किसके द्वारा किया जाता है? तो लंदन बेस्ड कॉमनवेल्थ सेक्रेटरीट है, इसके द्वारा इस इंडेक्स को जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया में सबसे ज़्यादा डाउनलोड किया जाने वाला सोशल मीडिया ऐप कौन सा है? तो ये कौन सा है? तो ये है टिकटॉक। देखो ये क्वेश्चन वन डे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो पैंतालीसवें क्वेश्चन का ए आंसर सही है टिकटॉक। किस राज्य सरकार ने आउट ऑफ पॉकेट ट्रीटमेंट योजना लॉन्च की है? तो बताइए आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा मेघालय। इस स्कीम के तहत मेघालय के अंदर कोविड नाइन्टीन जो पेशेंट है इनका फ्री में ट्रीटमेंट किया जाएगा। तो छियालीसवें क्वेश्चन का ए आंसर सही है मेघालय। संयुक्त राष्ट्र द्वारा किस वर्ष को शांति और विकास का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है? तो आंसर क्या होगा? 2021 इस क्वेश्चन का सही आंसर है। फोर्टी सेवेंथ क्वेश्चन का ई आंसर सही है 2021। 2020 टोक्यो पैरालंपिक खेलों में कितने भारतीय खिलाड़ी हिस्सा लेंगे? तो ये 54 लेंगे, 54 प्लेयर इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। अड़तालीसवें क्वेश्चन का ई आंसर सही है 54। किस राज्य सरकार ने IT क्षेत्र के लिए राजीव गांधी पुरस्कार की घोषणा की है? तो आंसर क्या होगा? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र इस क्वेश्चन का सही आंसर है। इस क्वेश्चन का डी आंसर सही है महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगस्त 2021 में किस देश ने विदेश यात्रा के विदेश विदेश यात्रा करने के इच्छुक नागरिकों के लिए एक डिजिटल वैक्सीन पासपोर्ट बनाने का निर्णय लिया है? तो कनाडा इस क्वेश्चन का सही आंसर है। पचासवें क्वेश्चन का ए आंसर सही है कनाडा। तो ये थे हमारे 50 क्वेश्चन जो एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखो इसके ना आप अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा। तो फिलहाल इस डिस्कशन को यहीं पे रोकते हैं। Thank you.